South Africa के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी महामुकाबले के लिए पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने दो से तीन बड़े बदलाव के साथ घोषित करी है खूंखार Playing 11. जी हां दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी ने भारतीय टी ट्वेंटी स्क्वाड में कर दी है बहुत ही बड़ा छेड़खानी। हम आपको बता दें कि आने वाला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 को ध्यान में रखते हुए महेंद्र सिंह धोनी ने कई सीनियर प्लेयर को मौका दिए हैं, तो ऐसे में कई जूनियर प्लेयर को टी ट्वेंटी स्क्वाड से बाहर का रास्ता दिखा दिए हैं। तो आखिरकार पहले टी ट्वेंटी महामुकाबले के लिए महेंद्र सिंह धोनी के Playing 11 में कौन कौन से ग्यारह धाकड़ खिलाड़ियों को मौका मिलने वाला है, आज की इस वीडियो में आपको पूरा Playing 11 बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार और हमारे चैनल Cricket Galaxy में। और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि भारत और साउथ अफ्रीका बीच पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला कब, कहां और कितना बजे खेला जाएगा। और इसी के साथ साथ मैं आपको दोनों ही टीमों का कंफर्म Playing 11 बताने वाला हूं, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी ने खूंखार Playing 11 बनाकर साउथ अफ्रीका टीम को कर दी है चैलेंज। देखा जाए तो आज का वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, सो प्लीज यार वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक देखना। तो ऐसे में भारत और साउथ अफ्रीका बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों का सीरीज खेला जाएगा, जिसमें पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला 10 दिसंबर को खेला जाएगा और दूसरा टी ट्वेंटी महामुकाबला 14 दिसंबर को और फाइनली तीसरा और फाइनल महामुकाबला 17 दिसंबर को खेला जाएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं पहला टी ट्वेंटी महामुकाबले को लेकर। तो ऐसे में पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला साउथ अफ्रीका के किंग्समीड दुर्बान में खेला जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला Kingsmead international cricket stadium में दिसंबर 10 को खेलता हुआ देखने को मिलेगा। और आप यदि मोबाइल पर लाइव स्ट्रीम का लुत्फ उठाना चाहते हो तो मोबाइल पर आपको डिज्नी प्लस हॉट स्टार पर देखने को मिल जाएगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला कब, कहां और कितना बजे खेला जाएगा। बाकी चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं पहले टी ट्वेंटी महामुकाबले के लिए दोनों ही टीमों की कंफर्म Playing 11 को लेकर। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सबने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हो तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दो और साथ ही साथ वीडियो को लाइक नहीं करे हो तो प्लीज यार वीडियो को एक लाइक कर दो। तो चलिए दोस्तों, पहले टी ट्वेंटी महामुकाबले के लिए टीम इंडिया का कंफर्म Playing 11 बताने से पहले मैं आपको साउथ अफ्रीका टीम का Final Playing 11 बता देता हूं। तो ऐसे में साउथ अफ्रीका टीम की तरफ से पारी का आगाज करते हुए नजर आने वाले हैं रासी वेन डर डूसन के साथ डेविड ब्रेविस। और देखा जाए तो दोनों ही काफी आक्रामक लय में बल्लेबाजी करते हैं। ऐसे ही नंबर तीन पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं कप्तान एडन मार्करम, जबकि नंबर चार पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं wicket keeper batsman Tristan Stubbs. Number पांच पर खेलते हुए देखने को मिलेंगे विस्फोटक बल्लेबाज हेनरी क्लासन। ऐसे ही नंबर छह पर खेलते हुए देखने को मिलेंगे विस्फोटक बल्लेबाज डेविड मिलर। नंबर सात पर खेलने वाले हैं बैटिंग ऑलराउंडर मार्को एंसन। ऐसे ही नंबर आठ पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं स्पिन गेंदबाज केशव महाराज। नंबर नाइन पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं सीमर लुंगी एनगिडी।
ऐसे ही नंबर दस पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं जेरेल्ड कोच डी और फाइनली नंबर ग्यारह पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं तबरेज शम्सी। तो दोस्तों ये रहा पहला टी ट्वेंटी महामुकाबले के लिए साउथ अफ्रीका टीम का Final Playing 11. चलिए मैं आपको टीम इंडिया का confirm Playing 11 बता देता हूं। तो ऐसे में टीम इंडिया की तरफ से पारी का आगाज करते हुए नजर आने वाले हैं नंबर एक पर शुभमन गिल। और देखा जाए तो शुभमन गिल काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं। जी हाँ दोस्तों, टेस्ट, ओडीआई, टी ट्वेंटी सभी फॉर्मेट में काफी आक्रामक लय में बल्लेबाजी करते हैं। हालांकि अभी हाल ही में हुआ गया वर्ल्ड कप के फाइनल महामुकाबले में शुभमन गिल के बल्ले से रन देखने को नहीं मिला, काफी निराशाजनक प्रदर्शन देखने को मिला था। फिर भी दोस्तों आप सब इतना टाइम ओडीआई रैंकिंग में देखेंगे तो शुभमन गिल दुनिया के नंबर वन बल्लेबाज हैं और शुभमन गिल से काफी ज्यादा उम्मीद है कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए शतकीय पारी खेलेंगे। शुभमन गिल के साथ पारी का शुरुआत करते हुए नजर आने वाले हैं नंबर दो पर ऋतुराज गायकवाड़। जी हाँ दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शानदार प्रदर्शन की वजह से महेंद्र सिंह धोनी नंबर दो पर खिलाना चाहेंगे ऋतुराज गायकवाड़ को। और ओवरऑल देखा जाए तो ऋतुराज गायकवाड़ भी काफी आक्रामक लय में बल्लेबाजी करते हैं। हालांकि शुरुआती में विराट कोहली जैसे बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन दोस्तों अंत में आकर रोहित शर्मा जैसे ही चौके छक्कों की बारिश करना शुरू कर देते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक होगा कि शुभमन गिल के साथ ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग साझेदारी में किस तरह से बल्लेबाजी करते हैं। नंबर तीन पर खेलते हुए देखने को मिलेंगे wicket keeper batsman Ishan Kishan. जी हाँ दोस्तों, ईशान किशन भी काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए चौके छक्कों की झड़ी लगा देते हैं। आप सबने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी महामुकाबले में ईशान किशन की बल्लेबाजी देखा ही होगा। पहले और दूसरे टी ट्वेंटी महामुकाबले में बैक टू बैक दो हाफ सेंचुरी लगाए थे और तीसरे टी ट्वेंटी महामुकाबले में डकआउट होने के चलते लास्ट का दो टी ट्वेंटी महामुकाबला ईशान किशन को खेलने का मौका नहीं मिला। लेकिन दोस्तों साउथ अफ्रीका के खिलाफ नंबर तीन पर ईशान किशन खेलते हुए देखने को मिलेंगे। नंबर चार पर खेलने वाले हैं कप्तान सूर्य कुमार यादव। जी हाँ दोस्तों, कप्तान सूर्य कुमार यादव भी काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं और खास करके टी ट्वेंटी में देखा जाए तो टी ट्वेंटी में आग बबूला हो जाते हैं। हालांकि सूर्य कुमार यादव वनडे में कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं, लेकिन दोस्तों टी ट्वेंटी फॉर्मेट सुनते ही थ्री सिक्सटी शॉट लगाना चालू कर देते हैं। तो ऐसे में कप्तान सूर्य कुमार यादव से उम्मीद करते हैं कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए कप्तानी भी करेंगे। ऐसे ही नंबर पांच पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं विस्फोटक बल्लेबाज श्रेयस अय्यर। जी हाँ दोस्तों, श्रेयस अय्यर भी काफी आक्रामक लय में बल्लेबाजी करते हैं। खास करके देखा जाए तो स्पिनर के खिलाफ काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए चौके छक्कों की झड़ी लगा देते हैं। वैसे देखा जाए तो श्रेयस अय्यर को टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उतना मौका नहीं मिलता है। अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लास्ट के दो टी ट्वेंटी महामुकाबले में मौका मिला था, तो ऐसे में लास्ट के टी ट्वेंटी महामुकाबले में शानदार लय में बल्लेबाजी करे थे। तो अब ऐसे में देखने लायक होगा कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी फॉर्मेट में श्रेयस अय्यर किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। नंबर छह पर खेलने वाले हैं फिनिशर किंग रिंकू सिंह। जी हाँ दोस्तों, रिंकू सिंह लास्ट में आकर काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए गेम को फिनिश करते हैं। अभी हाल ही में खेला गया ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पांच टी मैचों के सीरीज में रिंकू सिंह काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए गेम को फिनिश कर रहे थे और इतना टाइम क्रिकेट एक्सपर्ट का कहना है कि रिंकू सिंह धोनी जैसे गेम को फिनिश करते हैं। आपको क्या लगता है दोस्तों, धोनी जैसे रिंकू सिंह है या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। और हाँ दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी रिंकू सिंह काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करेंगे। नंबर सात पर खेलने वाले हैं रविंद्र जडेजा। जी हाँ दोस्तों, साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी महामुकाबले में आपको batting allrounder Ravindra Jadeja number सात पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं। और देखा जाए तो रविंद्र जडेजा काफी शानदार लय में स्पिन गेंदबाजी के साथ साथ विकेट भी चटकाते हैं और ओवरऑल देखा जाए तो बैटिंग भी काफी लाजवाब कर लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रविंद्र जडेजा को टी ट्वेंटी स्क्वाड में मौका नहीं मिला था, लेकिन दोस्तों साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी में आपको खेलते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ रविंद्र जडेजा किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। नंबर आठ पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं दीपक चाहर। जी हाँ दोस्तों, दीपक चाहर खास करके पावर प्ले में काफी शानदार लय में स्विंग कराते हुए विकेट चटकाते हैं। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दीपक चाहर को पावर प्ले में विकेट नहीं मिला था, लेकिन दोस्तों लास्ट के दो ओवर में दो विकेट चटकाए थे। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने दीपक चाहर को नंबर आठ पर मौका देने वाले हैं और उम्मीद करते हैं कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ दीपक चाहर काफी शानदार लय में प्रदर्शन करेंगे। नंबर नाइन पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं चाइना मैन कुलदीप यादव। जी हाँ दोस्तों, साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी फॉरेन में आपको कुलदीप यादव खेलते हुए देखने को मिलेंगे और ओवरऑल देखा जाए तो कुलदीप यादव काफी शानदार लय में कम इकोनॉमी के साथ गेंदबाजी के साथ साथ विकेट भी चटकाते हैं। हालांकि वर्ल्ड कप के फाइनल महामुकाबले में भी कुलदीप यादव को एक भी विकेट नहीं मिला था, लेकिन दोस्तों उम्मीद करते हैं कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हुए विकेट चटकाएंगे। ऐसे ही नंबर दस पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं अर्शदीप सिंह और देखा जाए तो अर्शदीप सिंह काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हैं, खास करके पावर प्ले में स्विंग कराते हैं और डेथ ओवर में आर्कर डालते हैं। आप सबने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पांचवें टी ट्वेंटी महामुकाबले का लास्ट ओवर देखा ही होगा। लास्ट ओवर में काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हुए तीन ही रन दिए थे और मैच जिताए थे और उम्मीद करते हैं कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी महामुकाबले में भी इसी तरह से गेंदबाजी करेंगे। और फाइनली नंबर ग्यारह पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं मोहम्मद सिराज। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद सिराज को भी देखा जाए तो पावर प्ले में काफी शानदार लय में स्विंग कराते हैं और वेरिएशन डालते हैं। और फिर वही बात आ गया दोस्तों कि वर्ल्ड कप के फाइनल महामुकाबले में मोहम्मद सिराज से काफी निराशाजनक प्रदर्शन देखने को मिला था, लेकिन दोस्तों फिर भी महेंद्र सिंह धोनी नंबर ग्यारह पर मोहम्मद सिराज को मौका देने वाले हैं। और देखा जाए तो मोहम्मद सिराज भी काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक होगा कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। तो दोस्तों ये रहा साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी महामुकाबले के लिए टीम इंडिया का Final Playing 11। तो ये Playing 11 आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, आपको क्या लगता है कि पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला कौन सी टीम जीतने वाली है, इंडिया या फिर साउथ अफ्रीका? आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।